रेडी इस्टार्ट लंबे वै घने ब्रेक्षों से घिरे इस जंगल की दसा ठीक एक ही समान जान पड़ती थी समय चाहे दिन मान का हो या रात्री काल का इस छेत्र में तो निशा की गहराती अंधियारी ही अपना बसेरा डाले रहती सूर्य देव चाहे जिस भी दिशा में उपस्थित हो उनके लिए भी इस जंगल के मध्ये अपनी किरणों के माध्यम से जहांक पाना लगभग एसंभव ही होता बे नित्य ही इस जंगल के सीमित दायरे में उपयुक्त पोसन प्रिदान किये बिना चले जाते वन के निकटम इलाकों में बिभिन जन जातियां निवास करती थी जो जंगली जीवों से तालमेल बिठा अपना गुजारा करती और बिभिन गतिविधियों में निरत रहती थी धार्मिक आयोजनों की कड़ी में आज कुछ ग्रस्थ भक्तों द्वारा अपने सामोहिक अनुष्ठान की समाप्ती पर साधुओं ब्रहमणों हेतु विसाल भोज का आयोजन किया गया था जिसमें की सुदूर बरती छेत्रों से सिध्ध महापुरुसों तपस्वियों और साधर आमंतरन के साथ ही उन सभी से अपना विशेश आशीश प्रदान करने एबम प्रसाद ग्रहन करने हेतु बिनर्म आग्रह भी किया गया था अपनी अपनी सुगमता एबम सुलबता के आधार पर सुदूर बरती छेत्रों से साधु वै तपस्वी गण आयोजन इस्थल पहुँच अपनी सह भागिता सुनिश्चित कर रहे थे तो बही सिद्ध गुरु गोरकनाथ भी विशेश आमंत्रण पर इस पावन आयोजन की सफलता में अपनी सुभकामनाई प्रदान करने के उद्देश्य से अपने एक सिश्य संग आयोजन इस्थल की और निकले अनेकानेक आलोकिक रिधी सिद्धियों के ग्याता होने के बावजूद गुरु गोरकनाथ अपनी सहजता बनाए रख कभी भी एकारण सक्ती प्रदर्शन नहीं किया करते थे वे आमजन की ही भाती प्रकर्दी की बिधी व्यवस्था का पालन किया करते थे आज की यात्रा उनकी इसी स्वभाविक्ता को लिये थी जिसका अनुसरन उनका सिस्य मूख अवस्था में मन ही मन इष्ठ मंत्र जबते किये जा रहा था जंगल की उसी सघनता में बिशिष्ट होते ही गुरु गोरकनात थोड़ा ठिटके वे कुछ बिचारते दिखाई पड़े शिस्य भी दिशा की ए इस्पश्टता के प्रती संदहे प्रकट करते हुए गुरु से निवेदन स्वरूप कहने लगा गुरु देव संभवत है हम मार्ग से भटक गए हैं गुरु गोरकनात शिस्य को गंभीरता पूर्वग देखते हुए बोले नहीं वत्स मेरे समझ समक्स मार्ग बै प्रियोजन दोनों ही इस्पश्ट है यह कहते हुए गुरु गोरकनात ने नेत्र मूंद लिये बै कुछ ही छडों में ध्यान की सी अवस्था में अर्ध उनमीलित नेत्रों से कुछ देखते धीमी आवाज में कहने लगे मुझे तो इस पीपल की ठीक सीधे में वह ग्राम दिखाई दे रहा है जहां परियाप्त भीड है वह आयोजन के मध्य साधूं समेद कई ग्राम वाशियों की चहल कदमी भी सुनाई पड़ती है साथ ही बही कुछ भोज्य पदार्थों की सुगंध भी मुझे तक पहुच रही है ब्राम